मानव इतिहास और पौराणिक कथाओं में एक प्राणी की बात की है, जिसका नाम Phoenix है। हमारे चैनल में आपका स्वागत है, जहां आज हम Phoenix की पौराणिक कथा में गहराई से उतरते हैं, जो एक अमर पक्षी है। Phoenix एक पौराणिक पक्षी है जो कई प्राचीन संस्कृतियों में पाया जाता है। जबकि विभिन्न परंपराओं में इसकी कई व्याख्याएं हैं, इसकी पौराणिक कथाओं को माने तो एक ही पक्षी है जो आग की लपटों में मर जाता है और अपनी राख से पुनर्जन्म लेता है। इस शक्तिशाली प्रतीक की उत्पत्ति कहाँ हुई? आइए प्राचीन सभ्यताओं के माध्यम से इसकी यात्रा का पता लगाते हैं। हमारी कहानी प्राचीन मिस्र से शुरू होती है, जहां Phoenix किंवदंती की सबसे पुरानी जड़ें हैं। मिस्र के लोग बेन्नू नामक पक्षी का सम्मान करते थे, जिसे अक्सर बगुले या सारस के रूप में दर्शाया जाता था। बेन्नू सूर्य देवता रा और प्रत्येक दिन सूर्य के उगने और डूबने के चक्र से निकटता से जुड़ा था। सूर्य की तरह बेन्नू जीवन, मृत्यु और पुनर्जन्म का प्रतीक था। मिस्र की पौराणिक कथाओं के अनुसार बेन्नू पक्षी आग की लपटों में जलकर नष्ट हो जाता था और फिर राख से उठकर अस्तित्व के शाश्वत चक्र का प्रतीक बन जाता था। Phoenix की पौराणिक कथाओं को बाद में यूनानियों और रोमनों ने अपनाया। प्राचीन यूनानी इतिहासकार हेरोडोटस ने मिस्र में एक पवित्र पक्षी का वर्णन किया है जो सुगंधित लकड़ी का घोंसला बनाने, उसे जलाने और आग से पुनर्जन्म लेने से पहले 500 साल तक जीवित रहा। Roman पौराणिक कथाओं में Phoenix रोम के लचीलेपन का प्रतीक बन गया, जो साम्राज्य की विनाश की राख से फिर से उठने की क्षमता का प्रतिनिधित्व करता है। चीनी पौराणिक कथाओं में Phoenix या फेंगहुआंग पुण्य, अनुग्रह और ब्रह्मांड के सामंजस्य का प्रतिनिधित्व करता है। अपने पश्चिमी समकक्ष के विपरीत फेंगहुआंग हमेशा आग या मृत्यु से जुड़ा नहीं होता है, बल्कि समृद्धि, शांति और शक्ति का प्रतीक होता है। जापान में Phoenix को हो ओ के रूप में जाना जाता है और अक्सर शाही परिवार से जुड़ा होता है, जो स्वर्ग और पृथ्वी के मिलन का प्रतिनिधित्व करता है। प्रारंभिक ईसाई काल के दौरान Phoenix मसीह के पुनरुत्थान का प्रतीक बन गया। प्रारंभिक ईसाई ग्रंथों में Phoenix के पुनर्जन्म की तुलना यीशु के क्रूस पर चढ़ने के बाद उनके पुनरुत्थान से की गई है। मध्ययुगीन यूरोप में पक्षी ईसाई कला और साहित्य में दिखाई दिया, जो अक्सर स्वर्ग में अनंत जीवन के विचार का प्रतीक था। Phoenix केवल एक कहानी से कहीं अधिक है। सदियों से यह आशा और परिवर्तन का प्रतिनिधित्व करता आया है। चाहे व्यक्तिगत असफलता की राख से उठना हो या प्रकृति के चक्रों का प्रतीक हो, Phoenix हमें याद दिलाता है कि अंत भी शुरुआत हो सकती है। Phoenix ने आधुनिक पॉप संस्कृति पर एक बड़ा प्रभाव डाला है, फिल्मों, किताबों और यहाँ तक कि कॉमिक पुस्तकों में भी दिखाई दिया है। हैरी पॉटर श्रृंखला में उग्र फॉक्स से लेकर एक्समेन कॉमिक्स में जीन ग्रे के Phoenix फोर्स तक पक्षी हमारी कल्पना को आकर्षित करता रहता है। ये प्राचीन पौराणिक कथाओं को आधुनिक समय की कहानियों से जोड़ता है, हमें चुनौतियों पर काबू पाने और मजबूत होकर पुनर्जन्म लेने की अपनी शक्ति की याद दिलाता है। Phoenix की पौराणिक कथाओं के माध्यम से इस यात्रा में हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। मिथक और कहानी की दुनिया में और अधिक गहराई से गोता लगाने के लिए लाइक, subscribe और बेल आइकन दबाना न भूलें।